नमस्क्रार दोस्तों आज मैं आपके लिए एक ऐसा ऐसी जड़ी बूटी बताने वाला हूं जो जड़ी बूटी अगर आपको कोई भी जहरीली चीज खा लेती है मालों अपने किसी सांप ने आपको खा लिया अगल कि साथ ही आपको आज количество साथ ही अजकल बर्साथ , बर्साथ में अपने देखा है । जातर जो पार अंदर जाते हैं लोग — यह जाते हैं तो बिच्छू काटा लेता है और डेैकने में तो दोस्तों जो भी जहरीली चीज अगर आपको कट लेती है तो आपको क्या करना होता है सबसे पहले तो आपको जहाँ पर काट लिया उसको कस कर बांध लेना है कि उसका जो बिश हो मारीश्रीर में मह intuitively चार चीरे की काटना तो भी को किसको करें खुड़ से एक्मिले और हम बाहरा निकल जाता झाया अगर हमें बिच्छू काट ले तो क्या करना चाहिए बिच्छू के लिए आज मैं आपको जड़ी बूटी बता रहा हूं, बहुत लाबदायक है, शायद आप लोगोंने भांग का नाम सुना होगा, अगर आप लोगोंने भांग का नाम नहीं सुना है, तो आप देख सकते है ये मैं भांग के पेड़ के पास आपने क्या करने है जहां पर बिच्छु ने काट लिया है उस जगा पर आपने भांग को पीश कि लगाने से जो बिच्छु का अफ्रह वो कहत्म हो जाता साथ ही अगर जिस बिच्छु ने आपको काटा है बिच्छु आपके सामने या तो उसको आप उसी टाइम मार दो उसको मारने के बाद उसी का जो खून होता है वो लगाएंगे तो उससे बिच्छु का आसर खत्म हो जाता है और इसका जो तीसरा अपचार है यह बहुत ही आसान है कि यह वार क्याता है कि जो जरीली चीज़े होती है वो काट कर भाग जाती है नहीं मिलती है तो उस तिति में आपको अगर बिच्छु में काट लिया है तो आपको उल्टी गिनती यह कोई जादू टोना है पुरानी जबता है हमारे भी हम कहीं जंगलों में पेड़ पोदे लगाने चलेगे थे तो बहाँ पर किमारे किसी दोस्त को बिच्छु ने काट लिया जब हम किसी के पास गए तो उन्होंने कहा कि आप सो से लेकर एक तक गिंती बोलो तो आपने उल्टी गिंती बोलनी है जैसे 99 98 97 96 वन तक आपने इसको रिपीट करना है उसके बाद कहते हैं कि बिच्छु का जो असर है बिल्कुल खत्म हो जाता है अगर तो भी खत्म नहों है तो आपने इस बूटी का यूज़ करना है भांग को पीसना है और उसको लगाना है बहां पर और साथ में प्याज पीसकर आप इस पर लगा सकते हैं प्याज का रस्चे होता है तो दोस्तों आप लोगों ने आज सिखा कि अगर हमें बिच्छु काट ले तो हमें क्या करना चाहिए तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीस इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें साथ ही मेरे चै